दियर स्टुडेंट्स आजन कलास एफ एंसे आटी में तक्सर साइज 6.1 के सम करेंगे थर्ड एंड फॉर्थ थर्ड समस्टुडेंट्स दा स्केर्ज ओफ विच ओफ दा फोरोविग वूड बी ओर नमबर्ज यह नीचे ठोल नमबर्ज देंगे एएस स्टुडेंट्स हमने यह बताना ही इन में से किस का स्केर ओड नमबर होगी तो स्टुडेंट्स हमने यह पता होना चाहिए कि ओड नमबर का स्केयर ओड आता है और इवन नमबर का स्केयर इवन आता है आता है और इवन नमबर का स्केयर आता है और इवन नमबर का स्केयर इवन आता है ओड नमबर इवन नमबर इवन नमबर का स्केयर इवन आता है और ओड नमबर का स्केयर ओड आता है लेकिन अब हम यह तो पता होना चीए इनवे से कौण से नमबर इवन है और कौण सी ओड है तो students even number वो थी है जो 2 से divide होजए और odd number वो थी है जो 2 से divided ना हो और 2 से divide होती है नहीं होती है यह पता करने के लिए हमें क्या करना पड़ता है 0, 2, 4, 6, 8 जिस भी number का unit digit या तो 0 हो या 2 हो या 4 हो या 6 हो या 8 हो वो even number होती है या यह कह सकते हैं कि वह two से divide होती है तो अब इन में देखो कि यह two से divide है नहीं है क्योंकि इसके last में इन में से कोई भी digit नहीं आया है तो it means यह odd number है और इसका square भी odd ही आएगा अब यह बताओ even है या odd है तो इस rule के according देखते हैं even number है तो इसका even ही आएगा और इसका क्या आएगा odd क्योंकि यह odd number ही में से कोई भी digit इसका last में नहीं है और यह क्या है even number क्योंकि इसके last में फोर आया है तो students हमने only वह number find out करने है जिनका square odd number होगा तो यह हमने first यह लिखना था फिर उसके बाद लिखेंगे so बाद स्केर्च ओफी 431 एड 7779 बुडब बी ओर नमबर्च 431 एड 7779 का जो square होगा वो odd number होगा तो students यह अपना third sum complete होगा अब फोर्च सम करते हैं fourth sum students observe the following pattern and find the missing number यह number का pattern दियागा students हमने इसका ध्यान से अध्यन करना है कि इसमें क्या pattern है और जो भी missing legit है वो हमने फिल करने है जैसे यहां क्या आना चीए यहां क्या आएगा और इसमें क्या आएगा 101 का स्केयर 10,201 अगर 101 का स्केयर आप निकालोगे तो यह आएगा यह नहीं कि क्यों पेटरन बढ़ाने के लिए नो जैसे लिख दिया यह true है अब है 1001 का स्केयर 1001 का स्केयर यह आएगा तो इसमें पेटरन यूज किया गाए स्टुडेंट्स वह पेटरन क्या रहे देखो यहां टू टाइम वन था और इनके बीच में कोई भी जीरो नहीं है तो इतर क्या लिखाल बशयाने 121 फिर इसमें क्या है यावी two time one ha abort? बीच में उन जी two time one बूं लिख दिया लेकिन उन समट के बीच में एक एक गई zero दसे इदर one time zero थी ना तो इदर भी one time zero बूं लिखना है तो इसमें क्या है यह हब है यह इंगा अगला पैटन की आ गया 4 time तो इधर इन्होंने क्या लिख्या 1 to 1 सभी में 1 to 1 लिखना था अब इधर बीच में 4 0 है तो यहाँ भी 4 time 0 यहाँ भी 4 time 0 तो यह pattern complete हो गए अब इधर देखो यह भी 1 यह भी 1 between 0 कितनी है 6 time तो इधर अब हम क्या करेंगे पहले तो हमें 1 to 1 लिखेंगे अब इधर में 0 कितनी लगेंगी 6 time 1 2 3 4 5 6 1 2 3 4 5 6 और फिर लिखना तो friends यह हो गए हमारा pattern complete in का निकाल लगे देखो गे तो भी यह ही आएगा तो यह 4th sum complete हो गए 5th sum अगले वीडियो में करेंगे 5th sum 6th veteran 25th 27th झाल झाल